हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है एक्सरसाइज 1.1 से क्वेश्चन नंबर टू करेंगे। Write the additive inverse of each of the following. हमें इनका क्या लिखना, additive inverse. Additive inverse क्या होता है, जैसे यहाँ वन है तो हमें इसके साइन चेंज कर देना, मेनली माइनस वन। इसका एडिटिव वन, वन का additive inverse क्या हो जाएगा, माइनस वन। या आप कह सकते हैं मैं वन से किस नंबर को माइनस करूं कि हमारा आंसर क्या करूं कि मेरा आंसर क्या आ जाए, जीरो आ जाए। एडवांस में कि आंसर हमारा जीरो आना चाहिए, तो भाई माइनस वन करना पड़ेगा। तो जैसे फाइव का additive inverse क्या होगा, माइनस फाइव होगा। भाई साइन चेंज करनी है आपको, मेनली हमें देखना कि इस फाइव से मैं क्या नंबर माइनस करूं कि हमारा जीरो आ जाए, तो फाइव माइनस माइनस फाइव करना पड़ेगा, तब जाके जीरो आंसर आएगा। मेनली आपको देखना किस नंबर को मैं माइनस करूं जिससे मेरा आंसर कितना आ जाए, जीरो आ जाए। या सिंपली आप समझ सकते हैं उसके साइन चेंज करना। सिक्स का additive inverse माइनस सिक्स हो जाएगा, तो टू अपॉन एट का क्या हो जाएगा भाई, माइनस टू अपॉन एट। भाई टू अपॉन एट से अगर माइनस टू अपॉन एट हम माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा, जीरो आंसर आ जाएगा। तो ये हमारा क्या हो गया, additive inverse हो गया। माइनस फाइव अपॉन नाइन का additive inverse क्या हो जाएगा, फाइव अपॉन नाइन हो जाएगा। भाई ये माइनस में तो पॉजिटिव में आ जाएगा, मेनली अगर पॉजिटिव नेगेटिव आएगा, नेगेटिव तो पॉजिटिव में आ जाएगा। अब देखो माइनस, यहाँ देखो ये माइनस सिक्स है, ये अपॉन में माइनस फाइव है, तो ये माइनस है तो माइनस कट रहा है, तो हमारे पास क्या बच गया रहा, सिक्स अपॉन फाइव बच रहा। अब इसका additive inverse क्या हो जाएगा, माइनस सिक्स अपॉन फाइव हो जाएगा। ओके, क्योंकि यहाँ माइनस से माइनस कट गया था। अब माइनस टू अपॉन नाइन का क्या होगा, टू अपॉन नाइन हो जाएगा, सिंपल। ओके, ऐसे हमारा क्या, नाइनटीन अपॉन माइनस सिक्स का क्या हो जाएगा, नाइनटीन अपॉन सिक्स हो जाएगा। Additive inverse मतलब होता है क्या नंबर, क्या मैं उससे माइनस करूं कि हमारा आंसर जीरो आ जाए। तो भाई टेन से क्या माइनस करूं, माइनस टेन करना पड़ेगा, तो माइनस टेन इसका additive inverse हो जाएगा। ओके, सेकंड क्वेश्चन हमारा है भाई वेरीफाई करना हमें minus bracket minus x equal to x. भाई एक्स की वैल्यू हमें दे रखी, तो पहले क्या हमारा माइनस है तो हमने माइनस लिखा, भाई ब्रैकेट है ब्रैकेट, फिर माइनस है तो माइनस, एक्स की वैल्यू कितनी इलेवन अपॉन फिफ्टीन है भाई। तो माइनस से माइनस मल्टीप्लाई में क्या हो जाता, प्लस हो जाता, तो ये आ जाएगा हमारा पॉजिटिव में आ जाएगा इलेवन अपॉन फिफ्टीन। भाई पॉजिटिव लिखने की जरूरत नहीं होती, मैंने लिख दिया, लेकिन नेगेटिव में प्लस में आ जाता है। ओके, एक्स, अब देखो एक्स की वैल्यू हमें कितनी दे रखी है, थर्टीन अपॉन सेवनटीन, तो हमारा पहले माइनस है, ओके, फिर हमारा क्या है, ये वाला माइनस है, तो ये माइनस और फिर हमारा ये हम इसको बिग ब्रैकेट में ये वाला माइनस ये वाला है और फिर इसका minus, minus thirteen upon seventeen और ये ये। अब देखो ये माइनस और ये माइनस आपस में क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ये माइनस, ठीक है, ये प्लस में आ जाएगा थर्टीन अपॉन सेवनटीन आ जाएगा, और ये प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस में आ जाएगा थर्टीन अपॉन सेवनटीन हमारा आंसर आ जाएगा फिर। ओके, तो इस ढंग से इसको सॉल्व कर सकते हैं।